और कहीं पे भी जाने का आपका मन है कि मुझे सोचना ना पड़े गाड़ी लेके कि मैं यहाँ जा सकता हूँ या नहीं, तो ये गाड़ी आप ले सकते हो। क्या Z8 और Z8 luxury में जो हेडलाइट्स है ना, बहुत ही पुअर, बहुत ही पुअर, मतलब मैं बोलूंगा घटिया क्वालिटी। सबसे गंदी प्लेसमेंट किसी चीज की इस गाड़ी में हो सकती थी ना, महिंद्रा ने वो DF टैंक की दी है।
ये ठीक।
इशू की बात कर रहे थे ना, मेरी गाड़ी में एक मेजर इशू आया था गुजरात ट्रिप पे, 2 महीने हुए थे गाड़ी को एग्जैक्ट, और मेरी गाड़ी शायद 5500 किलोमीटर के आसपास चली थी।
अच्छा।
ऑटोमेटिक वार्निंग लैंप बोलते हैं उसको, और वो रिलेटेड है आपके गियर बॉक्स से। तो हमने कस्टमर केयर पे बात करी, उन्होंने और डरा दिया, कह रहे सर आप गाड़ी साइड में लगा लो, ये बहुत रिस्की हो सकता है चलाना, हम आपकी गाड़ी टो करा देंगे।
तो भैया स्वागत है आप लोगों का नई वीडियो में। तो आज अपने साथ है भाई Scorpion Z8 ये, और ये अपना 4x4 variant रहने वाला है। और भैया ने भाई इसको, जिनकी गाड़ी है वो मोस्टली ट्रैवलिंग करते हैं अपनी गाड़ी से, और हर ट्रेन पे भैया ने टेस्ट कर लिया इसको, और भैया फैमिली के साथ ही ट्रैवल करते हैं। तो आज सारी चीज़ें कवर करेंगे भाई कि कितनी कैपेबल है ये गाड़ी ट्रैवलिंग के पर्पज़ से, क्योंकि पहाड़ों पे भी लेके जा चुके हैं भैया, और अच्छे खासे पास पे लेके जा चुके हैं जो इंडिया का हाईएस्ट पास है वहाँ पे भी लेके जा चुके हैं, और बर्फ़ में भी चला चुके हैं इस गाड़ी को। और कितना 4x4 capable है भाई इस गाड़ी का, और महिंद्रा की सर्विस, और कितनी कमियाँ आई हैं गाड़ी में, आज सारी चीज़ें कवर करेंगे। और एक 4x4 का आपको डिटेल वीडियो मिल जाएगा, क्योंकि भैया से ज़्यादा किसी ने ही टेस्ट करी होगी, क्योंकि भैया एक बहुत ही लंबी ट्रिप तो कर चुके हैं, रोड ट्रिप इसके साथ, यहाँ से सीधा ओडिशा की, दिल्ली से ओडिशा कर चुके हैं। तो अच्छी खासी चीज़ पता चल जाएगी इसके बारे में कि भाई इतनी लंबी ट्रिप कैपेबल है नहीं है, ये कितनी लाइट आ जाती है इसमें क्या, क्योंकि लग्जरी वेरिएंट नहीं है अपना, Z8 4x4 है। तो और भैया ने टायर वगैरह भी चेंज करा रखे है, लाइट भी एडिशनल लगवा रखी है। लाइट का क्या सीन है, क्योंकि लाइट का तो भाई इसका थ्रो है ही नहीं, ना के बराबर है। तो बुलाते भैया को और सारी चीज़ें कवर करते हैं। हमारे साथ आ चुके मनीष भैया, क्या हाल है भाई?
ऑल गुड भाई, आप बताओ।
बढ़िया बढ़िया भैया। भैया कौन सा मॉडल है और आपने कब लिया था ये?
भाई ये है Z8 automatic 4 wheel drive, गाड़ी मैंने खरीदी थी 31 जनवरी 2024, तो 9 महीने भी नहीं हुए हैं गाड़ी को, और 21,000 किलोमीटर से ज़्यादा चल चुकी है।
अभी लिया मतलब। अब मतलब आपने बढ़िया, भाई का काम मतलब मोस्टली ट्रैवलिंग का है, तो भैया ने हर तरीका से टेस्ट करा है इस गाड़ी को।
तो मैं इसको बहुत लंबी ट्रिप्स पे गया हूँ लेके। सबसे लंबी हम लोग उड़ीसा गए थे, जगन्नाथपुरी, 4000 किलोमीटर की थी।
वन साइड, अच्छा टोटल ट्रिप।
हाँ, टोटल ट्रिप। और लद्दाख में भी ज़ांस्कार वैली और उमलिंगला पास कवर कर चुके हैं, गुजरात इससे जा चुके हैं, तो काफ़ी सारी ट्रिप ऑलरेडी हो चुकी है 9 महीने में, और भी प्लान है, इसी वजह से ये गाड़ी ली थी।
हाँ।
अगर आपका पर्पज़ है ना रोड ट्रिप्स करने का और कहीं पे भी जाने का आपका मन है कि मुझे सोचना ना पड़े गाड़ी लेके कि मैं यहाँ जा सकता हूँ या नहीं, तो ये गाड़ी आप ले सकते हो।
बेस्ट है।
बहुत अच्छी गाड़ी है। और इसकी टेस्टिंग मैंने लिटरली अब करी है लद्दाख में। आप पदुम से ले जाते हो ना, तो वो one of the most difficult road है इंडिया का। पदुम से ले 12 घंटे लगते हैं, बहुत प्रॉपर ऑफ रोड है, 4 व्हील लो भी लगाना पड़ा था हमें एक जगह पे, इतना खराब रोड था, बोल्डर्स पड़े हुए थे, बहुत कैपेबल है।
तो इसका 4x4 कैपेबल है भैया? जैसे आपने तो बर्फ में भी चलाई है गाड़ी।
मैंने बर्फ में भी चलाई है। उमलिंगला पास जाते वक्त हमें स्नोफॉल करीब 100 किलोमीटर तक स्नोफॉल मिली थी, और उमलिंगला पास जाने वाली हमारी पहली गाड़ी थी 13 सितंबर को। अकेले चलते हैं हम लोग, सोलो जाते हैं हम लोग, एक ही गाड़ी जाती है, कोई साथ में नहीं होता।
हाँ
और मैंने 4H पे चलाया था स्नो मोड लगा के, बहुत बेहतरीन काम किया। प्लस एक बेनिफिट ये है कि इसमें ना ऑल टेरेन टायर्स लगवाए हुए मैंने, ये अपग्रेडेड है अपोलो एप्टेरा 265/60 R18, साइज भी बड़ा है, ये परफेक्ट साइज है इस गाड़ी के लिए और इनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है।
अच्छा हाँ, size भी बढ़वा लिया आपने।
ये तो गुट्टी देख के ही दिख जाता है कि भाई बहुत बेहतरीन टायर है।
हाँ ये तो दिख रहा है कितनी मोटी गुड्डी है। ये सभी अब ऑल्टरनेट पे ये देते नहीं है लेकिन कंपनी वाले।
ये सबसे बड़ी कॉस्ट कटिंग है इस गाड़ी में कि 4x4 variant में भी ऑल टेरेन टायर नहीं दे रहे हैं।
हाँ
नॉर्मल वेरिएंट्स में चलो आप हाईवे टेरेन दे रहे हो, it's still justifiable.
At least Thar वाले दे सकते हैं, MRF वाले।
हाँ, आप एटलीस्ट सीएट वाले दे दो, MRF wanderer दे दो, कोई तो दो यार ऑल टेरेन टायर, तभी तो 4x4 system को ये सपोर्ट करेगा।
हाँ हाँ ये तो है, लेकिन
तो लेकिन इन टायर्स के साथ 4 हाई पे स्नो मोड एक्टिवेट करके बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस, कहीं भी गाड़ी मुझे फिश टेल नहीं लगी, कोई ट्रैक्शन लूज, कोई स्नो चेन की जरूरत नहीं थी।
और कोई स्नो चेन नहीं लगाई आपने।
एक तो फ्रेश स्नो थी उस दिन, बिल्कुल फ्रेश।
हाँ उस दिन बट हैवी हो रही थी। भैया का यूट्यूब चैनल है, आप देख सकते हो।
हाँ, मेरा अपना चैनल है MG explorer नाम से है, तो मैं वीडियो शेयर करता हूँ ट्रैवल के, फैमिली होते हैं मेरे सारे।
हाँ हाँ फैमिली ज्यादा भैया तो अपने, आपका बेटा भैया का बहुत छोटा है।
हाँ, मेरा बेटा मेरे जैसा ही एक्सप्लोरर हो चुका है वो, तो उसको भी मजा आता है ये सब काम करने में।
<laughs>
वो तो चाहता है कि भाई खराब रास्ता मिले हमें, <laughs> अच्छे रोड मिले ना। और वो आपको पदम टू ले मिलेंगे या फिर आप उमलिंगला पास वगैरह जाओगे ना नरुबला टॉप होके, बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस गाड़ी की, मतलब दिल जीत लेगी आपकी इसकी परफॉर्मेंस, इसकी पावर और लुक तो स्टांस आपको पता ही है गाड़ी का, मतलब टॉप क्लास है
टॉप क्लास है भैया ये तो, मतलब Scorpio वाली उससे अलग हो चुकी है। अब जब पहले Scorpio आती थी रो आती थी, ये तो हाँ
ये। हाँ, वो बिल्कुल रॉ थी, उसमें रुतबा बहुत ज्यादा था। इसमें आपको कंफर्ट भी मिलेगा, परफॉर्मेंस भी मिलेगी और पावर बहुत जबरदस्त।
और पावर ही मिलेगी।
और मतलब आप Scorpio क्लासिक से जनरली एक्सपेक्ट नहीं करते थे कि आपको कंफर्ट मिलेगा, बॉडी रोल बहुत ज्यादा, इसमें हर चीज बॉडी रोल है बट वेरी वेल कंटेन्ड।
हाँ नहीं मिलेगा वो तो।
इसका सस्पेंशन टॉप क्लास है यार, मतलब पेंटालिंक सस्पेंशन ना, मैं आपको अगर एग्जांपल दूं ना, आप खराब रास्तों पे नॉर्मल गाड़ी चलाओगे 20-30 की स्पीड पे, वहां इसको आप 60 की स्पीड पे लेके जाओ, ये गाड़ी बिल्कुल स्टेबल रहती है।
सस्पेंशन अंश बहुत अच्छे है। हाँ
और मैंने अपने व्लॉग्स में भी बोला है लद्दाख की सीरीज में कि डेली ये गाड़ी हमारे कम से कम 2 घंटे बचा रही थी ट्रेवल के, क्योंकि हम लोग खराब रास्तों पे बहुत अच्छी स्पीड से जा रहे थे, बहुत अच्छी स्पीड।
हाँ वो तो मैं देखे भैया के व्लॉग देखे थे, आप लोग भी देखना एक बार भैया कितनी मतलब कैसे कैसे, और बहुत जल्दी भी निकल गए थे आप ऊपर पहाड़ों पे।
हाँ, हम लोग सबसे बड़ी बात है हम अकेले चलते हैं और मॉर्निंग में स्टार्ट अर्ली करते हैं, तो हमारा बेनिफिट रहता है कि हम लोगों से पहले होते हैं हर जगह, भीड़ भाड़ से और हर चीज से।
हाँ हाँ
और फिर
भैया आपके मन में एक डर नहीं आया कि ये महिंद्रा की गाड़ी है, ऊपर जाके कहीं उमलिंगला जो आप गए थे वहां खराब हो जाए कुछ हो जाए?
देखो यार, उतनी रिलायबल महिंद्रा के प्रोडक्ट्स नहीं रहते, लेकिन इंजन वाइज रिलायबिलिटी बहुत ज्यादा है।
हाँ।
इंजन में कोई कमी नहीं है, क्योंकि आप किसी भी इंडिया के कॉर्नर पे चले जाओ आपको बोलेरो पिकअप दिखेगा, महिंद्रा का पिकअप ट्रक ही मिलेगा आपको कमर्शियल में, इकलौता राज है उसका।
हाँ
तो महिंद्रा के इंजन से कोई इशू नहीं है, बहुत बढ़िया काम करता है। लेकिन इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स के इश्यूज हैं, मेरी गाड़ी में तो बहुत ज्यादा आते हैं, फर्स्ट डे से आए, मैं बताऊं सबसे बड़ा इशू यहाँ हो, ये रिक्वेस्ट सेंसर मेरी गाड़ी में भाई 50% ऑफ the time इससे गाड़ी ना लॉक होगी ना अनलॉक होगी।
<laughs> हाँ जी, ये चलता ही नहीं है।
ये जैसे अभी चल गया, ये मैं अभी घर जाऊंगा तो इससे लॉक करूंगा तो कहेगा की इनसाइड व्हीकल, वो दिखा देगा, जबकि की मेरे पास रहती है हमेशा।
हाँ,
तो ये सबसे बड़ा इशू, और ये सेकंड डे से आ रहा है गाड़ी में, सेकंड डे से।
सेकंड डे से। और महिंद्रा वाले इसको रिजॉल्व नहीं कर पाए।
महिंद्रा वाले इसका कुछ कर ही नहीं सकते। मैंने और लिटरली आज तक किसी गाड़ी में नहीं देखा कि रिक्वेस्ट सेंसर ना चले, मैंने लिटरली नहीं देखा। छोटी से छोटी गाड़ी उठा लो ना, बिल्कुल बेसिक गाड़ी, ऑल्टो में भी अगर रिक्वेस्ट सेंसर देती होगी ना मारुति, तो वो भी कभी खराब नहीं होगा,
मारुति के तो फीचर खैर खराब नहीं होते।
कभी भी खराब नहीं होंगे, किसी भी गाड़ी के नहीं होंगे।
हाँ हाँ
मैंने पहली गाड़ी देखी और मैंने किसी और Scorpion में भी नहीं सुना किसी और ओनर से अभी तक कि उनका रिक्वेस्ट सेंसर ना चले।
हाँ,
बट भाई मेरी में तो इशू है, स्टार्टिंग से ही है,
बट इसके सबके अलग अलग वो है।
सबके अलग इश्यूज हैं।
हाँ
आप और मैं ना बेटा टेस्टर्स हैं।
हाँ जी भैया।
ये कंपनी है जो R&D company को खुद करनी चाहिए, वो हमारे थ्रू करवाते हैं कि भाई तुम चलाओ, इश्यूज बताओ। और मेरी गाड़ी में इसके साथ साथ और भी इश्यूज हैं, जैसे आपकी गाड़ी में आते हैं स्क्रीन के इश्यूज।
हाँ, वो लैग होती है।
मेरी में क्या है, मैं ड्राइव मोड पे चल रहा हूँ, कैमरा ऑन है पीछे का, चले जा रहा है कैमरा, 2 मिनट बाद तक चलता रहेगा, फिर अपने आप बंद हो जाएगा।
जी
ड्राइव मोड पे भी रिवर्स नहीं लगाया मैंने।
<laughs> हाँ
और एक नया अभी इशू आया है, जैसे मैंने सॉफ्टवेयर अपडेट आया था सिस्टम, गाड़ी का सिस्टम अपडेट किया मैंने, अब खुद ही किया घर पे।
हाँ जी भैया।
तो उसके बाद अचानक से क्या होता है, गाड़ी इग्निशन ऑन करते हो ना, वॉल्यूम सीधे 14 पे जाती है, सीधे एकदम से बूम करके स्पीकर बजते हैं। मैं तो डर गया एक बार में, क्या हुआ।
और इसमें सोनी के भी नहीं आते, नॉर्मल आते हैं।
हाँ, इसमें सोनी के नहीं, नॉर्मल स्पीकर है, एकदम से तेज स्पीकर। मैं कहा यार मैंने तो कभी, मैं कभी साउंड 4-5 से ऊपर नहीं रखता हूँ।
हाँ, नॉर्मल एक सेटिस्फाइंग सी आवाज सुनते हैं आप।
तो हाँ, तो इस पे अचानक से रैंडम है, जैसे अभी मैं ऑन करूंगा तो नहीं आएगा, नॉर्मल जो मैंने वॉल्यूम सेट किया उसी पे चलेगा। लेकिन हो सकता है कल को एकदम से मैं गाड़ी ऑन करूं, इग्निशन ऑन, और एकदम से 14 की वॉल्यूम एकदम बम करके आवाज आएगी।
हाँ, एक वो लगता है एकदम आने वाली तो थोड़ी ज्यादा तेज लगती हो।
हाँ, एकदम से ऐसे लगता है कि भाई पता नहीं क्या हो गया एकदम से।
<laughs>
तो ये इसमें एक इशू इलेक्ट्रॉनिक्स की स्क्रीन से रिलेटेड, MID से भी रिलेटेड है। क्या होता है, कई बार गाड़ी चल रही है और स्क्रीन बंद है आपकी,
हाँ, ये हो जाता है। वो बहुत बार तो डायली वो पूरी फुल स्पीड पे रहते हैं।
ऊपर से पंगा क्या है इसका ना, बूट अप टाइम कुछ भी फिक्स नहीं है, ना सिस्टम का ना MID का। जैसे गाड़ी मैंने ऑन करी, कई बार तो वो सिस्टम 5 सेकंड में ऑन हो जाएगा, कई बार 40 सेकंड तक ऑन नहीं होगा, कई बार क्या 1 मिनट ले जाएगा, कई बार 10 सेकंड में ऑन हो जाएगा, कई बार गाड़ी ऑन करी एकदम से रेडियो चल जाएगा इंस्टेंट 2 सेकंड के अंदर।
हाँ, आपने कितनी बार भेजी इसको महिंद्रा सर्विस के लिए?
भाई 9 महीने में 8-9 बार के चक्कर में सर्विस सेंटर के लगा चुका हूँ। सर्विस तो 2-3 सर्विस हुई है, वो तो अलग है, इसके अलावा 5-6 चक्कर और मेरे लग चुके हैं, लेकिन कोई इशू रिजॉल्व नहीं हुआ उनसे, क्योंकि उनको समझ में ही नहीं आता क्या है
हाँ जी। <laughs> हाँ, उनके पास लेबर इतनी वो नहीं है, हाईटेक और फीचर दे दी उनको पता नहीं है।
प्रॉब्लम। क्या है, महिंद्रा की सेल्स बहुत ज्यादा है और भीड़ बहुत ज्यादा है सर्विस सेंटर पे।
हाँ, गाड़ी इतनी निकाल दी इन्होंने।
अब क्या हुआ, मैं जैसे 20,000 किलोमीटर की सर्विस के लिए लेके गया था, 2-3 वीक हुए हैं, मैं सुबह 9:15 बजे सर्विस सेंटर घुसा हूँ और मैं 4 बजे निकला हूँ, जिसमें मेरी वॉशिंग क्लीनिंग नहीं हुई।
हाँ जी भैया।
मैंने मना करा दी, कह रहे सर 3 घंटे और लगेंगे सबसे ज़्यादा।
वॉशिंग में ही टाइम लगता है इनका मेन। हाँ जी,
और ऊपर से मेरी व्हील अलाइनमेंट बैलेंसिंग उन्होंने मना कर दिया, कह रहे सर आपने आफ्टर मार्केट टायर्स लगाए हैं, हमसे नहीं हो पाएगी। मुझे नहीं समझ में आया भाई ये क्या लॉजिक है। मतलब दूसरे सर्विस सेंटर ने कर दी थी, मैंने 10,000 किलोमीटर पे कराई थी एक और सर्विस सेंटर पे गुड़गांव में ही, डीलर डीलर के ऊपर ही है, वही बात है।
डीलर डीलर पे भी शायद डिपेंड। हाँ
उस इन्होंने मना कर दिया सेक्टर 18 में भैया कि सर हमसे नहीं हो पाएगा, हमारा पता नहीं क्या है। <laughs> मैं कहा तो 2 काम नहीं हुए, उसके बाद भी मेरे 7 से 8 घंटे लग गए थे सर्विस में।
<laughs> आप वहीं पे वेट कर रहे थे।
इतना लोड है।
और
मैं वेट कर रहा था क्योंकि मैं जनरली अपनी गाड़ी अपने सामने कराता हूँ। और पंगा क्या हुआ था, मैं जब अपनी लद्दाख वाली सीरीज पे था तो मेरी गाड़ी में इंजन चेक लाइट आई थी।
हाँ जी, हाँ मैंने देखा था।
ब्लॉग देखोगे ना तो आपको पता लगेगा, हम पेंगोंग लेक से हानले जा रहे थे तो इंजन चेक लाइट आ गई गाड़ी में, लिम्प मोड में गाड़ी नहीं गई, परफॉर्मेंस ड्रॉप नहीं हुआ, तो हम लोग बढ़ते चले गए आगे।
हाँ जी, चल बढ़ते चले गए, बट एक मन में रहा होगा कि कहीं आ जाए, कुछ हो जाए,
वहां पे तो नेटवर्क भी नहीं है। बिल्कुल डाउट था कि भाई अगर लिम्प मोड में गाड़ी गई तो मेरे को वापस वहां से ले जाना पड़ेगा, because उस पर 2000 RPM से ऊपर गाड़ी नहीं जाती है, आराम आराम से चलेगी।
आराम आराम से चलेगी बिल्कुल।
तो मैंने चलाई गाड़ी प्रॉपर। आगे जब मैंने सर्विस सेंटर में 20,000 किलोमीटर पर चेक कराया ना, तो इसकी DEF dosing का माल फंक्शन था। एक यूनिट यहाँ ना इंजन के पास यहाँ लगती है, एक छोटी सी यूनिट है जो DEF spray करता है यूनिट, उसके जो पोर्स होते हैं ना जिससे DEF निकलता है वो ब्लॉक हो गए, उसमें DEF जम गया था, वो क्लियरली दिख रहा था, व्हाइट व्हाइट कलर का DEF जम गया।
अच्छा, वो ठंड की वजह से।
हाँ, वो मोस्ट प्रोबेबली ठंड और ऑल्टीट्यूड की वजह से ही था। ऑल्दो महिंद्रा ने ना बताया नहीं हमको, वो नहीं बता पाए कि रीजन क्या है, क्योंकि वहाँ एक और Scorpion खड़ी थी सेम इश्यू के साथ, वो पहाड़ों से भी नहीं आई थी, उसमें भी DEF dosing का इश्यू था।
हाँ।
तो ये DEF dosing की वजह से DEF पूरा प्रॉपरली नहीं जा रहा था इंजन में, तो उसकी वजह से चेक लाइट आ गई थी।
उससे चेक लाइट आई।
हो सकता है वो थोड़ा और ब्लॉक हो जाता तो लिम्प मोड भी एक्टिवेट हो जाता। तो ये इश्यूज रिलायबिलिटी के भाई महिंद्रा के हैं। और मुझे एक ग्रुप मिला था फोर्टिला पे, उमलिंगला से वापस हम आ रहे थे, उसमें भी एक Scorpion वापस टो करानी पड़ी थी उनको, क्योंकि उनका DPF filter चोक हो गया।
तो इसके लिए मतलब इन्होंने कुछ इसका सॉल्यूशन नहीं निकाला।
कोई सोल्यूशन नहीं है। ऊपर से अगर आप मैनुअल Scorpion ऑन कर रहे हो ना, आपको एक चीज ध्यान रखना है, पहाड़ों पे RPM 2000 से नीचे नहीं जाना चाहिए आपकी गाड़ी का। माइलेज निकालने बैठ गए ना तो DPF चोक 100% होगा आपका।
और ऑटोमेटिक में तो खैर ये रहता।
ऑटोमेटिक में तो ये स्मार्ट है कि ये गियर 2500 RPM पे चेंज कर रहा था पहाड़ों पे, और 2100 RPM से नीचे जा ही नहीं रहा था।
हाँ।
चाहे आप एक्सीलेटर कितना ही धीरे दबाओ, लेकिन वो लोग ये गियर पे रख के RPM। ये लगा कि गियर बॉक्स ने बहुत अच्छा अडेप्ट किया, कहीं पे कोई पावर का मुझे इशू नहीं लगा, ऑक्सीजन बहुत डाउन था वहाँ पे, लेकिन गाड़ी में मुझे कहीं पे भी ऐसा नहीं लगा कि मुझे हल्का सा एक्सीलरेटर पेडल ज्यादा दबाना पड़ रहा है। जो नॉर्मल आप यहाँ चलाते हो दिल्ली वगैरह में, वो ही उसी लेवल की परफॉर्मेंस थी हर टेरेन पे।
हाँ जी। और आपने 4x4 मतलब एक्सट्रीम लेवल पे इंगेज कराया, मैं उससे पहले तो मांगती नहीं होगी।
हाँ, मैंने उससे पहले जानबूझ के किया है। मैं उड़ीसा रोड ट्रिप पे गया था, तो वहाँ से हम लोग धनबाद की साइड जा रहे थे, तो मुझे एक खुला मैदान दिख गया पहाड़ों पे। वहाँ पे मैंने जानबूझ के, मतलब रहता है ना कि 4x4 ले ले टेस्ट कर ले, तो वहाँ पे मैंने एंगेज किया था 4x4 first time, और 4 हाई किया था, लो की वहाँ ज़रूरत नहीं थी, तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस थी। लेकिन आप अगर लद्दाख, उमलिंगला, ज़ंस्कार जा रहे हो तो आपके पास अगर ये ऑप्शन है तो भाई बहुत काम का है, रोज़ काम नहीं आएगा आपको 4x4।
हाँ, ये तो आपने मतलब कुछ काउंटिंग में ही 6-7 बार इंगेज करा होगा।
हाँ, मतलब 21,000 किलोमीटर में लिटरली 7-8 बार मैक्सिमम बता रहा हूँ मैं।
हाँ,
और ये 4x4 का वही सीन है यार, आपको रोज़ ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन जिस दिन ज़रूरत पड़ेगी ना उस दिन आपको इसका डिफरेंस पता लग जाएगा कि भाई कितना मैसिव डिफरेंस है।
कि हाँ काम की चीज़ है। हाँ, काम की चीज़ भी है। और
बहुत काम की चीज़ है। अगर आप मतलब हमारी तरह कहीं पे भी जाते हो ना, जैसे भाई बर्फ पे भी जाना है, मुझे पता था कि मुझे स्नो में भी ड्राइव करनी है, मुझे ख़राब से ख़राब रास्ते मैं ढूंढता हूँ कि ये वाली ट्रिप करनी है या रास्ता ख़राब है।
<laughs>
अगर आप उस टाइप के बंदे हो तो भाई 4x4 variant ले लो इसका। और पहली चीज़ भाई ऑल टेरेन टायर तो लगवा ही लो, चाहे आप 4x4 variant नहीं ले रहे हो इस गाड़ी के लिए, क्योंकि रियर व्हील ड्राइव के साथ इशू रहता है, क्योंकि वेट आगे है और पावर पीछे है, तो अगर रिवर्स में आप चढ़ा रहे हो तो ट्रैक्शन ही नहीं मिलता टायर्स को, नॉर्मल टायर्स को, तो गाड़ी घूमते रह जाते हैं, जैसे इनोवा वगैरह नॉर्मल रैम पे भी घूम जाते हैं ये।
इस गाड़ी के लिए। हाँ, सारा वेट आ गया इसका। हाँ, ये घूमते रह जाते हैं फिर वहाँ। हाँ,
तो इसीलिए ऑल टेरेन टायर्स बहुत ज़रूरी है रियर व्हील ड्राइव गाड़ी के लिए।
मैं देख रहा हूँ ये लाइट भी अपग्रेड करा लिया आपने मतलब।
हाँ यार, प्रॉब्लम क्या है, Z8 और Z8 luxury में जो हेडलाइट्स है ना, बहुत ही पुअर, बहुत ही पुअर, मतलब मैं बोलूँगा घटिया क्वालिटी की है। इनका थ्रो कुछ भी नहीं है। मेरी विटारा ब्रेजा का थ्रो इनसे अच्छा था, जो इस 7 साल पुरानी गाड़ी।
अच्छा, हाँ, आपने इससे पहले विटारा ब्रेजा ऑन कर रहे थे आप।
हाँ, विटारा ब्रेजा डीजल थी मेरे पास, उसको भी हमने खूब दौड़ाया था, लद्दाख वगैरह सर्किट किया हुआ है सारा, बट उसकी येलो हेडलाइट्स भी इससे बहुत अच्छी थी। तो इनका कोई सोल्यूशन नहीं है, वारंटी वॉइड हो जाएगी अगर इसकी आप बल्ब्स अपग्रेड करोगे तो। तो ऑक्सिलरी लाइट्स अजूम की लगवाई हुई है मैंने, कॉस्ट अराउंड 25,000 है, और इसमें हाई बीम लो बीम दोनों है और बहुत ही बेहतरीन थ्रो है
ये रही, इन्हीं लाइट के प्राइस में आपको ये दो लाइट मिल रखी है छोटी।
ये। हाँ, अगर आप भाई सोच रहे हो कि लोअर वेरिएंट आपने Scorpion का खरीदा और मैं टॉप मॉडल वाली हेडलाइट लगवा लूँ, गलती मत करना बिल्कुल भी।
हाँ, उसी में अपग्रेड कराओ बल्ब।
उसी में आप 8-10 हज़ार रुपये के बल्ब अपग्रेड करो, बहुत अच्छा थ्रो मिलेगा आपको, और 9 लाइट्स की ज़रूरत पड़ेगी। और इन पे ना चलान होता है जनरली, आपको इनको कवर करके रखना पड़ता है।
हाँ जी,
मेरे पास है इनके कवर्स।
चंडीगढ़ वगैरह में।
चंडीगढ़ में तो बहुत जल्दी पकड़ते हैं, जैसे आप लद्दाख सर्किट करके आ रहे होगे ना, चंडीगढ़ घुस गए तो वो तुरंत पकड़ लेंगे।
<laughs> हाँ,
तो इन पे चलान है, इनको आपको कवर करके रखना है हमेशा। ये सिर्फ ऑफ रोडिंग के टाइम यूज़ करने के लिए होती हैं।
या हाईवे पे रात को ज्यादा ड्राइव कर रहे हो आप तब।
हाँ, बट इनके बिना सर्वाइवल नहीं है इन वाले वेरिएंट्स का, you need extra lights.
हाँ, ये तो देखा मैंने भाई ने, ये
Plus हाँ, तो प्लस इसके साथ में भाई मैंने नीचे इंजन बॉडी प्रोटेक्शन लगवाया हुआ है, अराउंड 20,000 कॉस्ट है, 3 पीस।
कवर कर लो, बॉडी प्रोटेक्शन लगवाई हुई है आपने। वो तो कंपनी से लगाया होगा आपने।
नहीं, वो तो कंपनी भी लगवाती है, मैंने बिम्बरा से लगवाया गुड़गांव से, और भी काम है मेरी गाड़ी में, क्योंकि भाई इसमें भी रेडिएटर नीचे है और अंडर बॉडी एक्सपोज्ड है।
हाँ हाँ, बिमरा का भैया ने ऊपर वो भी लगवा रखा है।
फॉर्च्यूनर जैसा नहीं है कि एकदम क्लीन हो और एकदम मज़ेदार हो, वो वाला सीन नहीं है।
हाँ,
अगर ऑफ रोडिंग करते हो तो पत्थर वगैरह लगेगा, कुछ ना कुछ स्टीयरिंग रॉड डैमेज हो जाएगी, कुछ ना कुछ होगा डैमेज।
और आप तो बिल्कुल मतलब ऐसे ही उस पर चला रहे हो, टेस्ट कर रहे हो अच्छे से इसको।
मैं तो कहीं पे भी ले जाता हूँ गाड़ी। तो इंजन बॉडी प्रोटेक्शन है, और एक सबसे उससे भी ज़्यादा ज़रूरी ना एक DEF tank protection है, ये सबसे गंदी प्लेसमेंट किसी चीज़ की इस गाड़ी में हो सकती थी ना, महिंद्रा ने वो DEF टैंक ही दी है।
अच्छा ये ठीक। अच्छा यहाँ पे,
हाँ, ये ना आप किसी भी पत्थर, नॉर्मल पत्थर पे भी ले जाओगे ना, अगर आपके इस टायर के नीचे पत्थर आ गया तो वो इस पे लगेगा ही लगेगा। और ये प्लास्टिक का होता है जैसे फ्यूल टैंक होता है, तो ये बहुत जल्दी ब्रेक हो जाएगा अगर पत्थर लग गया, और लीक होते ही गाड़ी सीज है आपकी।
अच्छा, और फिर वो लीक होता रहेगा।
अगर DEF tank खत्म हुआ ना तो आपका इंजन नहीं चलेगा। ये BS6 diesel cars की ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, ये इनकी लिमिटेशंस है कि DEF tank और इसकी प्लेसमेंट बहुत गंदी है। तो इसका ये मैंने बिमरा से ही लगवाया है, 6,500 के आसपास कॉस्ट है।
मतलब ये छोटी छोटी माइनर सी मॉडिफिकेशन है, बट ये बहुत महंगी है।
ये महंगी है, लिटरली महंगी है ये, क्योंकि ये कोई और बनाता नहीं है।
हाँ
एक दो कंपनीज हैं जो 4x4 cars के लिए एक्सेसरीज बनाती हैं, सिर्फ वहीं पे मिलेंगी, ये तो महिंद्रा पे भी नहीं मिलेगा आपको।
ये सारी चीजें बनाती है।
तो ये लगवाना ये बहुत ज़रूरी है।
हाँ
बाकी रूफ कैरियर वगैरह तो आपके ऊपर है।
ये आप जेरीकैन ड्राइवर वो करते हो कैरी भैया, इसका टैंक आपको छोटा लगता होगा इतनी बड़ी गाड़ी के, है ना?
बहुत ज़्यादा छोटा है भाई, मतलब महिंद्रा बिग डैडी बोलती है, फॉर्च्यूनर से कंपेयर करती है।
अच्छा, हाँ
पहली बात तो कभी भी इसको फॉर्च्यूनर से आपको कंपेयर नहीं करना है।
हाँ,
फॉर्च्यूनर डिफरेंट सेगमेंट की कार है, वो बड़ी है, वो बहुत ज़्यादा रिलायबल है, it is a different product.
वो थोड़ी और बड़ी आती है। हाँ
ये दूसरा है, ये प्राइस सेगमेंट के हिसाब से बहुत अच्छी कार है, बट ये जो इसका टैंक, इसका पेट इतना छोटा दिया है इतनी बड़ी गाड़ी का, माइलेज नहीं देती ये गाड़ी, बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं देती।
<laughs> हाँ, और आपको 4x4 और ये टायर्स के बाद तो अंतर नजर आया होगा।
मैं बता रहा हूँ, आप अगर ये 4x4 variant automatic ले रहे हो अगर, और ये टायर से, तो मेरे को गाड़ी सिटी में देती है 7 से 8 kmpl और हाईवे पे मैक्सिमम 12.5 मैक्सिमम। अगर मैं अपनी तबीयत से आराम से चलाऊंगा ना तो 10.5 11 ये माइलेज है।
हाँ
और 57 लीटर्स का टैंक है सिर्फ। तो इसकी रेंज पहाड़ों पे है सिर्फ 500 किलोमीटर और हाईवे पे 600। तो इसीलिए ये 20 लीटर का जेरीकैन मुझे रखना पड़ा लद्दाख ट्रिप के लिए स्पेशली।
बस। हाँ ऊपर थोड़ा सा पंप्स की दिक्कत है।
और पंगा क्या है, इसको उतारना चढ़ाना बड़ा मुश्किल है क्योंकि 20 लीटर का है ये, तो आपकी मतलब हाइट वाइट सही होगी तभी आप कर सकते हो।
हाँ
और ये मतलब बहुत, इसमें 20 लीटर डाल दो, आपको खींचना है, बहुत हैवी होता है।
हाँ ये रखा हुआ है ऊपर। बस इसके लगने के बाद भी ये गाड़ी का लुक अच्छा आ रहा है आगे।
इससे और ज़्यादा लुक एनहांस हो गया है एक्चुअल में, तो मैं इसीलिए इसको अब लगा के ही रखता हूँ।
हाँ थोड़ा अच्छा लग रहा है।
मैं नहीं तो गैराज में रख सकते हैं निकाल के, जेरी can को तो निकाल के रख सकते हो आप, लेकिन ये लुक बढ़िया।
हाँ लगता है कि आप ट्रैवल करते हो।
हाँ, और ज़्यादा हाइट बढ़ गई ना, और विड्थ वगैरह तो है ही गाड़ी की, बल्कि टायर्स हैं, तो लुक वाइज बहुत अच्छा है। और मेरी गाड़ी में जितने भी मॉड्स हैं ना, तो वो सारे यूज़फुल हैं, मतलब मैंने लुक के लिए कुछ भी चेंज नहीं करा है।
हाँ बाहर से आपकी पूरी मतलब मेरे को लग रहा है स्टॉक ही है गाड़ी, ज्यादातर आपने कुछ नहीं करवा रखा।
पूरी स्टॉक है मेरी गाड़ी में, सिर्फ फंक्शनल चीज़ें चेंज, जैसे टायर्स है, अंडर बॉडी प्रोटेक्शन है, रूफ कैरियर है, जेरी।
हाँ और एक ही वो लगी अंडर बॉडी तो खैर किसी को दिखेगी नहीं, वो तो आप बताओगे तभी पता चलेगा।
हाँ, तभी पता लगेगा, वरना मतलब बाहर से कुछ भी चेंज नहीं कराया। मुझे कराने हैं एलॉयज ब्लैक, मुझे क्रोम बिल्कुल भी पसंद नहीं है गाड़ी में, टाइम नहीं मिला, इसको पूरा ब्लैक करा देंगे।
<laughs>
बाकी गाड़ी मेरी स्टॉक है, सीट मैंने निकलवा दी है बिल्कुल।
पीछे वाली बूट स्पेस के लिए।
थर्ड रो यार थर्ड रो कोई यूजफुल नहीं है, और ऊपर से क्या ना इसका फोल्डिंग मैकेनिज्म बहुत गंदा है, वो इतना एक फीट जगह ले जाती है।
हाँ वो कवर कर लेता है वो एरिया। हाँ
50-50 स्प्लिट देना चाहिए महिंद्रा को टेक्निकली सीट्स को, ताकि 6 बंदे बैठ जाएं और सामान रखें, या बिल्कुल नीचे ले जाओ या साइड वाइज फोल्डिंग कर देते, यहाँ तक हो जाता।
जब उसको बिल्कुल ही डाउन कर देते वो फ्लैट हो जाता। हाँ
अब वो पूरी जगह लेता, तो मैंने इसलिए पूरा निकाल दिया क्योंकि मुझे,
और वो भैया कंपनी से निकलती है, मतलब बाहर किसी मैकेनिक पे।
हाँ नहीं, मैंने तो कंपनी से सर्विस सेंटर पे गया था, मैंने निकलवा के अपनी गैराज में रख दिए। शायद 6 नट लगते हैं टोटल, आप खुद भी निकाल सकते हो, निकालने को तो आपको पता हो तो, बट
हाँ लेकिन पहले जो Scorpio आती थी उसमें तो बस एक हुक होता था, वो खोलो वो निकल जाती।
हाँ वो तो बहुत ईजी था, वो तो बहुत ईजी था।
हाँ बट इसमें है थोड़ा सा इन्होंने।
ये थोड़ा प्लस ऊपर से क्या है, इसमें प्रैक्टिकलिटी नहीं है यार। थर्ड रो में कोई बैठेगा ना, पानी की बोतल रखने की जगह है, मतलब एसी वेंट नहीं है,
और सबसे बड़ा आपने एक वो देखा होगा इसका सबसे बड़ा वो नेगेटिव कि 12 वोल्ट का सॉकेट खाली यहाँ है।
वो बहुत बड़ी कमी है भाई। ये देखो उसकी वजह से
हाँ अच्छा ये आपने आगे लगाया हुआ है।
वायरलेस लेना पड़ा मुझे। और एक और एक्सेसरी है मेरे पास, सबसे बड़ी कमी है यार, पंगा क्या है, 12 वोल्ट का सॉकेट पीछे है, गाड़ी की लेंथ इतनी ज़्यादा है कि जो वायर्ड टायर इन्फ्लेटर है ना वो आगे के टायर तक नहीं पहुंचता है।
हाँ
मेरे पास, मैं एक यूज़ कर रहा था बहुत साल से, बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, लेकिन वो पहुंचता ही नहीं है आगे तक।
हाँ हाँ वो फिर यही तो है, इन्होंने आगे दिया ही नहीं, पता नहीं क्यों नहीं दिया।
आगे दिया नहीं और थार रॉक्स में भी नहीं दिया है वो, उसमें भी प्रैक्टिकलिटी यहीं पे महिंद्रा की कमियां है डिज़ाइन वाइज ना, कि प्रैक्टिकलिटी पे इन्होंने ज़्यादा ध्यान दिया नहीं।
हाँ 12 वोल्ट की जरूरत होती है, ये सोच रहे सी टाइप ही दे देंगे बस।
फास्ट चार्जिंग पूरी गाड़ी में सिर्फ एक है सेकंड रो में, सिर्फ टाइप सी।
हाँ वो सी टाइप है। हाँ
फ्रंट रो वाले तो यूजलेस है भाई, आप अगर एंड्रॉयड कुछ भी नहीं है, आप अगर अपना एंड्रॉयड ऑटो कनेक्ट करके उन पे रखे रहते हो ना, बैटरी 1% भी नहीं बढ़ेगी आपकी, उसी पे रहेगी बस, वो बिल्कुल यूजलेस है।
यूएसबी वाले तो कुछ भी नहीं है वो तो। हाँ वो चलते ही नहीं है, वो ना के बराबर है।
इसीलिए 12 वोल्ट का सॉकेट देना चाहिए था कि आप एटलीस्ट अपना एक्सटर्नल चार्जर लगाओ और 2-3 मोबाइल्स आप फास्ट चार्ज कर सको।
हाँ वो तो देने चाहिए थे इन्हें कुछ भी हो।
बहुत बड़ी प्रैक्टिकलिटी की एक मिस किया है महिंद्रा ने।
आपने भैया वो सीट हटा दी, बट वो कभी यूज करी थी?
नहीं, वो मतलब कभी ऐसे यूज नहीं हुई, बच्चे ने शौक के लिए एक बार ही बैठा था पीछे, जब नई नई गाड़ी लाए थे ना, मैं थर्ड रो में बैठूंगा तो थोड़ी देर बैठा बस, फिर हम जाम में फंस गए, फिर वो आगे आ गया क्योंकि पीछे एसी वेंट भी नहीं है वो बीच में।
नहीं हुई, कभी भी यूज नहीं हुई। खैर आप मैंने देखा। <laughs> हाँ वो बीच में ही है जो है।
लेकिन बीच वाले एसी वेंट का थ्रो भाई बहुत ही ज़बरदस्त है,
हाँ वैसे तो अच्छी अच्छी चीजें भी है इसकी काफी, ऐसी बात नहीं है।
बहुत। देखो अच्छी चीज़ों की बात करें ना आप, power, performance, suspension, braking, no doubt class है, कंफर्ट क्लास है, कोई कंपेयर इस प्राइस सेगमेंट में कोई गाड़ी नहीं देती।
हाँ
कंफर्ट में ना मैं इसको इनोवा क्रिस्टा के लेवल पे आंकता हूँ, जो कि एक सेगमेंट था कि कंफर्ट में जो फैमिली के लोग हाईवे पे ट्रैवल करते हैं ना, तो इनोवा क्रिस्टा से ज़्यादा कंफर्ट फॉर्च्यूनर में भी नहीं मिलता, क्योंकि उसका हार्ड सस्पेंशन है।
हाँ
इनोवा क्रिस्टा का बहुत तगड़ा सस्पेंशन था, ये उसको बढ़िया लेवल पे टक्कर देता है कंफर्ट में।
हाँ
और मैं तो एक दिन में हज़ार हज़ार किलोमीटर ड्राइव करता हूँ तो, और मुझे स्लिप डिस्क भी है बाय the way, उसके बाद भी मैं 1000 किलोमीटर बड़े मज़े से ड्राइव कर लेता हूँ इस गाड़ी में, तो बिल्कुल कोई थकान नहीं होती, बहुत तगड़ा कंफर्ट है।
हाँ मैंने देखा है वो तो अच्छा।
बस छोटी मोटी कमियां हैं एक्चुअल में इसमें ना, इलेक्ट्रॉनिक्स के इश्यूज ज़्यादा हैं, और एक मेजर इशू मेरी गाड़ी में अभी तक आया है।
हाँ आओ एक बार अंदर आ जाओ फिर।
हाँ,
भैया मैं आ चुका हूँ अंदर, और अंदर तो भैया वो ये टॉप मॉडल वाले ही है सब कुछ, बट स्पीकर्स वगैरह की कमी है, ये सारी चीज़ तो टॉप मॉडल वाली है।
बाकी एक सबसे बड़ी कमी है ना इसमें ना यूटिलिटी स्पेसेस नहीं है गाड़ी में।
बिल्कुल भी।
ये देखो मैंने ये यहाँ लगाए हैं, ये देखो एक्स्ट्रा लगाना पड़ा मुझे, पत्थर वत्थर बच्चा कहीं गिर तो।
ये तो बहुत छोटा है। और ग्लव बॉक्स तो,
इसमें तो मेरा मैनुअल भी नहीं आ रहा, सिर्फ एक ये टिश्यू होल्डर रखा है, फुल हो गया।
हाँ ये तो बहुत छोटा है।
एक सिर्फ मोबाइल की ये जगह है।
हाँ ये तो नहीं है,
ये आर्मरेस्ट बहुत छोटा है इसमें, क्योंकि इसके नीचे इसकी कूलिंग यूनिट है शायद सेकंड रो के लिए, तो ये भी स्पेस नहीं है।
है ही नहीं।
और मैं आ रहा हूँ विटारा ब्रेजा से, एक ग्लव बॉक्स यहाँ, एक यहाँ, डोर पैड्स इतने बड़े बड़े, एक अंडर सीट ट्रे होती थी यहाँ पे, 2-3 मोबाइल वॉलेट रख सकते थे, इतनी स्पेस थी उसमें।
हाँ ग्लास होल्डर भी आपकी चेहरे 4x4 एक कवर कर लिया उसने।
और इसमें एक, क्योंकि ये 4x4 है तो एक चला गया यहाँ। और यहाँ पे आप कुछ मतलब ऊंची चीज तो रख ही नहीं सकते, आपके हाथ पे लगेगी।
हाँ ये भी है।
तो इसमें ना प्रैक्टिकलिटी पे महिंद्रा ने ज्यादा ध्यान नहीं दिया। ऑल दो इन्होंने एक चीज अच्छी करी कि 4 बॉटल्स आ रही हैं, थार रॉक्स में तो वो भी नहीं आ रही है।
हाँ।
बंदे प्यासे ऑफ रोडिंग करेंगे बैठ के, क्योंकि बॉटल रखने की एक भी जगह नहीं है कि 1 लीटर की बॉटल डल जाए इनसे।
<laughs> और
ये महिंद्रा को एक्चुअल में ना इनोवा से सीखना चाहिए, टोयोटा से। 4 डोर्स में, मेरे फ्रेंड के पास इनोवा क्रिस्टा है, हम उसको बहुत ट्रिप्स पे लेके गए हैं। 4 डोर्स में कम से कम 10 लीटर पानी आता है, 10 बॉटल्स 1-1 लीटर की चारों डोर्स में डलती है इनोवा क्रिस्टा में। और यहाँ पे इतना स्पेस है, भर भर के स्पेस है।
स्पेस बहुत है,
प्रैक्टिकलिटी के पर्सपेक्टिव से देखो तो
बट इसमें स्पेस की कमी तो है।
इसमें ना सामान रखने की जगह बहुत कम है। वैसे सीट्स बहुत कंफर्टेबल है, मस्त है, इतनी हैवी हैवी सीट दे रखी है, लेकिन हाँ कुशनिंग बहुत अच्छी है।
वैसे तो कंफर्टेबल है। हाँ और ये कुशनिंग भी अच्छी है इनकी। हाँ
लेकिन पंगा क्या है कि सब यार 2 मोबाइल भी नहीं रख सकते आप, एक के ऊपर एक रखोगे स्क्रैच थोड़ी मारोगे मोबाइल रखे।
हाँ दो तो नहीं रख सकते, और ऐसे रखोगे फिर वो इधर उधर भागते हैं।
ये प्रॉब्लम सामान रखने की प्रॉब्लम है। और डैशबोर्ड बहुत छोटा है और कुछ आता नहीं है ना इसमें, ये एकदम खड़ी गाड़ी है बिल्कुल।
हाँ ये तो पहले से ही आता है, छोटा आता है इसमें। हाँ बिल्कुल।
तो ये इसमें थोड़ी प्रैक्टिकलिटी की कमियां हैं इस गाड़ी में ऑल दो। लेकिन जब आप बैठते हो ना यार, पैसा वसूल हो जाता है ड्राइविंग सीट पे बैठ के। एक तो स्टांस इतना ऊंचा है, फर्स्ट फ्लोर पे बैठे हो, पूरा बोनेट दिखता है, और ऐसा नहीं लगता कि बिल्कुल रॉ गाड़ी में बैठे हो, थोड़ा लग्जूरियस टाइप भी है, मतलब एकदम बढ़िया जैसा होना चाहिए।
हाँ ऊपर ऊपर फील लगता है कि हाँ किसी गाड़ी में बैठे हैं। हाँ अब तो Scorpio को बढ़िया बना दिया। और बाकी आप पासिंग करते हो किसी गाड़ी को, लाइट मारती हो साइड तो देता होगा,
बस अपने आप ही बंदे इन गाड़ियों से जनरली थोड़ा साइड हो जाते हैं इन गाड़ियों से, और काले रंग की है तो बिल्कुल ही हो जाते हैं।
दे देते। हाँ हाँ।
ब्लैक आपकी गाड़ी है ना तो Scorpio तो पहले ही अपने आप साइड हो जाएगा।
<laughs> हाँ।
बाकी जो हम इशू की बात कर रहे थे ना, मेरी गाड़ी में एक मेजर इशू आया था गुजरात ट्रिप पे, 2 महीने हुए थे गाड़ी को एग्जैक्ट, और मेरी गाड़ी शायद 5,500 किलोमीटर के आसपास चली थी।
अच्छा।
ये गियर बॉक्स में इशू आ गया था। यहाँ पे ना एक इंजन, यहाँ पे एक ऑटोमेटिक वार्निंग लैंप आता है, मैं आपको फोटो भेजूंगा, वो ऐड करना वीडियो में।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे एक ऑटोमेटिक वार्निंग लैंप का साइन होता है, सन जैसा बना होता है इधर, वो ऑन हो गया अचानक से।
अच्छा।
हम उदयपुर से दिल्ली आ रहे थे, लास्ट डे था हमारी गुजरात ट्रिप का।
हाँ।
तो अब हमें समझ नहीं आया क्या चक्कर है यार, गाड़ी ठीक चल रही थी तब तक, मैंने इतना ध्यान दिया नहीं था आरपीएम वगैरह पे।
हम्म।
हमने कस्टमर केयर पे कॉल की, मैनुअल में चेक किया तो पता लगा ऑटोमेटिक वार्निंग लैंप बोलते हैं उसको, और वो रिलेटेड है आपके गियर बॉक्स से।
हम्म।
तो हमने कस्टमर केयर पे बात करी, उन्होंने और डरा दिया, कह रहे सर आप गाड़ी साइड में लगा लो, ये बहुत रिस्की हो सकता है चलाना, हम आपकी गाड़ी टो करा देंगे। मैं कहा यार कैसी बातें कर रहे हो, फैमिली के साथ हूँ मैं हूँ, इतना सामान रखा, कहाँ जाएंगे।
हाँ।
तो फिर उनसे कोऑर्डिनेट कर रहे थे हम कॉल पे और चला भी रहे थे गाड़ी धीरे धीरे। फिर मैंने नोट किया कि आरपीएम तब मेरा ऊपर नीचे फ्लक्चुएट हो रहा था सेम गियर पे ही। मैं 80 की स्पीड पे चल रहा हूँ, 70 की स्पीड पे चल रहा हूँ और गियर मेरा आरपीएम कभी 2000 जा रहा है, फिर एकदम 1500 2000 1500 ऐसे फ्लक्चुएट कर रहा था।
अच्छा। हम्म।
फिर हमने सोचा यार चलो अभी टाइम लगेगा, भिलवाड़ा सर्विस सेंटर जाना था, हमने बात हो गई थी हमारा कि महिंद्रा भिलवाड़ा जाएंगे चेक कराने के लिए, वो रास्ते में ही पड़ रहा था।
हम्म। हम्म।
तो हमने सोचा चलो चाय पी लेते हैं यार ढाबे पे। मैंने गाड़ी रोकी, पार्क मोड पे लगाई, मैं उससे बटन से ऑफ कर रहा हूँ, गाड़ी ऑफ ही नहीं हो रही, ऑफ ही नहीं हो रही।
अच्छा।
मेरे पास वीडियो पड़ी है, मैं ऑफ कर रहा हूँ तो लिखा आ रहा है कि switch to P mode to turn off engine, जबकि पी मोड पे ऑलरेडी लगी हुई है गाड़ी, गाड़ी बंद नहीं हुई।
हाँ। पी पे है। हाँ। <laughs>
मैं कहा यार ये तो बहुत पंगा हो गया। फिर हमने चाय भी नहीं पी, हमने कहा चलो सीधे सर्विस सेंटर चलते हैं। फिर मैं जैसे ड्राइव मोड पे गाड़ी लगा रहा था, टक करके झटका, यूं हिल रही गाड़ी एकदम से, फिर रिवर्स पे डाल रहा हूँ, फिर एकदम झटका लग रहा है।
हम्म। अच्छा।
मेरे पास वीडियो पड़ी है और ऐसे लगता है जैसे आप खड़ी गाड़ी में कोई पीछे से नहीं मार देता और आपको एकदम झटका लगता है, वैसा गियर बॉक्स बिहेव कर रहा था उस टाइम पे।
हाँ। और उसका रीजन क्या था, कुछ पता चला महिंद्रा से?
कुछ पता नहीं लगा, ये तो बात है, आज तक नहीं पता लगा।
ये बताते नहीं, ये बताते भी नहीं है। और
पंगा क्या हुआ, हम सर्विस सेंटर ले गए, वहां पे बंदे बुलाए, महिंद्रा वाले बंदे हेल्पफुल हैं नो डाउट, वो बंदे हेल्प करना चाहते हैं, बट पंगा क्या है उनको पता नहीं है कि हेल्प करे क्या, क्योंकि महिंद्रा को ही नहीं पता कि क्या इश्यूज आ रहे हैं।
हम्म। हाँ। क्या दिया क्या है हमने?
हाँ, तो वहां पे पहुंचे, उनसे लैपटॉप कनेक्ट कर रहे थे ओबीडी पोर्ट पे, उनसे लैपटॉप कनेक्ट नहीं हुआ, हमारी गाड़ी पे कनेक्ट ही नहीं हुआ, तो वो एरर कोड देखें कैसे।
हम्म।
फिर मैंने सोचा कि भाई, मैंने कहा उनको यार आप हटो, मुझे एक बार चेक कर दो।
हम्म।
मैंने ब्रेक पे इतनी तेज प्रेस किया कि मैं जैसे अपना 100 किलो वेट मैंने ब्रेक पैडल पे डाल दिया हो कि पूरा हार्ड प्रेस करता हूँ और फिर ऑफ करके देखता हूँ, फिर गाड़ी ऑफ हो गई, उस टाइम ऑफ हो गई।
हाँ। अच्छा।
और फिर मैंने गाड़ी स्टार्ट करी, साइन भी गया, गियर बॉक्स भी ठीक, अपने आप ही ठीक।
अपने आप ही।
फिर उनसे लैपटॉप ही कनेक्ट नहीं हुआ था, उन्होंने कहा सर आप गाड़ी छोड़ दो, हम देखते हैं क्या करते हैं। मैंने कहा भाई मैं अब वहीं पे लेके जा रहा हूँ सीधा दिल्ली, क्योंकि अब ठीक चल रही थी, मैंने करके देख लिया।
अच्छा, आप गुजरात से वापस आ रहे थे?
हाँ, मैं वापस आ रहा था, लास्ट डे था ट्रिप का, तो हम दिल्ली ले आए। फिर मैंने सर्विस सेंटर पे भेजी नेक्स्ट डे, मैं खुद ही लेके गया, उन्होंने लैपटॉप कनेक्ट किया, कह रहे सर कोई एरर कोड ही नहीं है, क्या चेक करें, सही चल रहा है।
हम्म।
मैंने वीडियो दिखाई, कह रहे सर आप बात तो सही कर रहे हो लेकिन कोई एरर कोड ही नहीं आएगा तो हम चेक क्या करें। उन्होंने नीचे केबल कनेक्ट जो होता है ना गियर बॉक्स का, वो चेक कर लिया, सब कुछ ठीक था, तो उनको कोई एरर कोड ही नहीं मिला। अब मैंने उसके बाद मुझे सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगा आंसर, मैंने कस्टमर केयर पे रिक्वेस्ट रेज कर दी महिंद्रा पे, उनसे फिर कॉल आया, फिर गाड़ी लेके गए, उन्होंने फिर कनेक्ट किया, कह रहे सर कोई एरर कोड नहीं है, क्या करें।
हाँ। हम्म।
3 बार भेजी मैंने इस चीज के लिए गाड़ी, नहीं पता लगा और आज तक नहीं पता लगा।
कि कल को दोबारा आ जाए।
और मैंने एक और ओनर के वीडियो में देखा है, वो वीडियो बनाते हैं, अनुभव भाई है माने सर के ना, उनकी भी ऑटोमेटिक Scorpion है, 4x4 नहीं है।
हाँ जी, अनुभव चौहान, हाँ जी हाँ जी।
मैंने उनकी रील में देखी थी एक में, उनको भी सेम ऑटोमेटिक वार्निंग लैंप आई हुई थी उनकी गाड़ी में, और वो भी यही था कि उन्होंने रीस्टार्ट करी और वो लाइट चली गई।
हाँ, नॉर्मल है।
तो इसका कोई सोल्यूशन है ही नहीं अभी तक, कोई रूट कॉज ही नहीं है कि भाई ये हुआ क्यों था।
ये हुआ क्यों था?
तो ये इश्यूज आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा भाई, महिंद्रा ले रहे हो ना, और आपके लक के ऊपर है इश्यूज महिंद्रा में।
हाँ, जैसे मेरे में नहीं आए।
हाँ, अगर आपका लक सही है तो भाई आपके में इश्यू नहीं आएंगे, अगर आपको पता है कि आपका लक खराब है तो आप प्रिपेयर्ड रहो, आएंगे ही आएंगे।
<laughs> 80% तो आ ही रहे हैं लोग।
और प्रॉब्लम क्या है ना, जनरलाइज्ड इश्यूज नहीं आते हैं।
हाँ। हाँ
मेरी गाड़ी में कुछ और इशू है, आपकी में कुछ और है, सेम नहीं है इशू किसी की में कुछ।
हाँ, सेम नहीं है किसी,
अभी मैं, हाँ, मैंने किसी और गाड़ी में नहीं सुना रिक्वेस्ट सेंसर।
जैसे आप रिक्वेस्ट सेंसर का बता रहे हो।
मैंने ऐसा इशू सुना है, एसी वेंट में से एक में ठंडी हवा आ रही है, एक में गर्म आ रही है एक गाड़ी में।
हाँ नहीं, मेरे ही एक किसी रिलेटिव ने ली हुई है, वो मतलब कहता है 120 पे ले जाता हूँ, गर्म हवा फेंकता है एसी।
और जबकि मैंने टेस्ट किया, मैंने 150 तक टेस्ट करी है एक्सप्रेसवे पे, तो मेरी गाड़ी में कोई इशू नहीं था, अभी तक नहीं है कोई लकीली एसी से रिलेटेड।
हाँ हाँ, उनकी में है।
तो ये इश्यूज यार महिंद्रा के साथ, यही रिलायबिलिटीज के इश्यूज छोटे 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 जो कोरियंस और जापानीज में आपको नहीं मिलते ना, वो इसमें मिलते हैं आपको।
हाँ नहीं, मैंने अभी आपकी व्लॉग देख रहा था, अभी ये लद्दाख वाली ट्रिप पे आपने कहीं चाय पीने के लिए रोकी थी गाड़ी, आप उतर के चले गए थे, आपने आके देखा शीशे खुले थे चारों।
हाँ हाँ, ये हुआ है मेरे साथ मनाली जाते वक्त फर्स्ट डे हुआ है, दो दो शीशे खुले थे आगे वाले।
हाँ हाँ
अब मुझे समझ नहीं आया, और मैं हमेशा, मेरी आदत है, आपको आप रिलेट भी करोगे, जो कार लवर्स होते हैं ना, वो गाड़ी लॉक करके मुड़ के जरूर देखते हैं अपनी गाड़ी को।
हाँ हम्म हाँ
मैं हमेशा अपनी गाड़ी लॉक करके जाता हूँ, मैं मुड़ के डेफिनेटली देखता हूँ कि मेरी गाड़ी कैसी दिख रही है। <laughs> तो मैंने गाड़ी बंद करी, मुझे याद है मैंने दोनों विंडोज बंद किए आगे के, हम चाय वाय पी के आए हैं भैया, दोनों विंडो खुले आगे के, सनरूफ बंद थी, क्योंकि अगर बटन से अगर गलती से प्रेस भी हो जाए, पॉकेट में रखा है तो सनरूफ भी खुलती है।
हाँ, और सनरूफ बंद थी, नहीं तो आप होल्ड। सनरूफ भी खुलती।
तो सिर्फ ये दोनों खुले थे, मुझे समझ नहीं आया कि भूत था भाई क्या, महिंद्रा का भूत था क्या था।
<laughs>
बट ये इशू, ये छोटा सा, और ये छोटा सा इसलिए लग रहा था कि मेरी गाड़ी में कुछ बिलोंगिंग्स ऐसे थे नहीं, आपका लैपटॉप रखा हो यार, कुछ भी हो, और कोई और ले जाए आपकी गाड़ी, ऊपर से सब कुछ नहीं पता चलता।
हाँ यार आप कहीं और चले जाओ। हाँ हाँ हाँ, वो तो आप वहीं चाय पी रहे थे, नहीं तो गायब हो जाए।
ऊपर से प्रॉब्लम क्या है, आप इसमें अपनी ये की भी नहीं छोड़नी चाहिए। वैसे मैं इसको कभी नहीं छोड़ता, मैं इसलिए कार को पहनता हूँ हमेशा।
हाँ
<laughs> इसका पंगा क्या है ना, जैसे अभी क्या है, ये गाड़ी आपने चाबी यहाँ रखी है, ये मैं चाबी आपके पास बाहर भी है, दो डोर लॉक हो जाएंगे, एक खुला होगा, कुछ भी हो जाता है इसमें।
हम्म
मेरे साथ उदयपुर से हम वापस जब आ रहे थे तब यही हुआ था, हम लोग ड्रोन उड़ाने में रुका एक जगह, मेरी चाबी अंदर थी गाड़ी में, मैंने गाड़ी बस बंद कर दी क्योंकि वो ऑन रखना ठंड का टाइम था, तो सुबह सुबह मॉर्निंग का टाइम था, और मैं ड्रोन उड़ाने लगा तो आगे वाले दोनों डोर अपने आप लॉक हो गए।
<laughs> हम्म हाँ,
सिर्फ लकीली हमारा ये पीछे वाला ये वाला डोर खुला था।
गाड़ी चाबी से भी खुल जाती होगी, लेकिन वो क्या फोन से
मोबाइल से, मोबाइल तो यार कनेक्ट ही नहीं होता, एक तो वीआई का जो नेटवर्क है ना वो, हाँ वो connecting and request time out हो जाता है, तो मैं उसको यूज ही नहीं करता हूँ, मैंने छोड़ दिया।
<laughs> वो कनेक्टिंग ही रहता है permanent. हाँ, मैं भी नहीं करता उसे तो।
तो उसको वो आपका पेशेंस लेवल टेस्ट करता है कि आपके अंदर कितना पेशेंस है, आप कितना वेट कर सकते हो।
<laughs>
तो वो यूज मतलब एड्रीनॉक्स कोई यूजफुल फीचर नहीं है, it's a gimmick. कुछ लोगों को पसंद है भाई कि मेरे कनेक्ट हो रहा है, मैं देख रहा हूँ कितना TPMS है।
नहीं, वो उसके लिए यूजफुल है कि आपकी वार्निंग्स आती रहती है, किसी और को गाड़ी दे दो तो पता चल जाता है कि
हाँ, मेरे में तो वार्निंग भी 2 मिनट बाद आती है, जैसे मैंने गाड़ी ऑफ कर, तो यार मैं 2 मिनट, हाँ तो इतने में तो चोर लेके गायब हो जाएगा ना गाड़ी को।
हाँ, मेरे साथ भी है वो, जब ऑफ कर देते जब स्टार्ट की भेजता है वो। <laughs> हाँ
इसका पर्पस तो यही है ना कि आपको इंस्टेंट पता लगे कि आपकी गाड़ी किसने स्टार्ट कर दी, कि आपके पास रिएक्शन टाइम हो, अगर 2 मिनट बाद आ रहा है तो 2 मिनट में तो भाई इतनी पावर है गाड़ी में कि वो गायब हो जाएगा लेके।
हाँ, ये तो है।
कुछ भी कर देगा, चोरी कर लेगा, कुछ भी हो जाएगा।
हाँ, कहीं और में।
तो वो तो डिलेड मैसेजेस आते हैं। तो एड्रीनॉक्स मैं इतना पर्सनली यूज नहीं करता हूँ। एक बस मैंने कस्टमाइज्ड मैसेज, वॉइस मैसेज डाला हुआ है, भगवान का नाम आता है गाड़ी में बैठते हैं कि भैया यात्रा अच्छी रहे, तो इसलिए वो बस एक ही पर्पज के लिए यूज करता हूँ, बाकी कोई खास यूज मैं करता नहीं हूँ एड्रीनॉक्स का।
हाँ हाँ, वो लगा वो देखा था। <laughs> बाकी तो आपके गाड़ी के साथ एक्सपीरियंस बढ़िया ही रहा है।
बाकी मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया रहा है गाड़ी का।
बाकी इनकी जो टेक की प्रॉब्लम है वो तो
हाँ, टेक की प्रॉब्लम है और थार रॉक्स में इन्होंने और ज्यादा टेक्नोलॉजी डाल दी तो और इश्यूज आएंगे। तो भाई
इसमें एक एडास नहीं है, वो एक आप अच्छा फैक्टर कह सकते हो।
मैं तो अच्छा है, मुझे नहीं चाहिए एडास यार। जो जिनको ड्राइविंग पसंद है वो एडास का इंटरफेरेंस नहीं चाहते हैं गाड़ी में, वो ऑफ ही करके चलते हैं।
हाँ, और जिन्होंने ली हुई एडास वाली गाड़ी वो मोस्टली बंद ही कर रहे हैं। हाँ,
एक्सयूवी में भी ऑफ। यार आपकी गाड़ी में एडास है, इसने इंस्टेंट ब्रेकिंग कर दी, पीछे वाली में थोड़ी एडास है, वो तो आपकी गाड़ी में आ जाएगा ना, घुस जाएगा अंदर पीछे से, क्यों एकदम रुक जाती है और ब्रेक्स बहुत जल्दी घिसेंगे उसमें।
इंडिया के लिए है ही नहीं एडास। हाँ, और ये बिल्कुल एकदम रुक जाती है गाड़ी। हाँ हाँ,
अभी तक मेरी गाड़ी में लकीली 21,000 किलोमीटर गाड़ी चली है, ब्रेक्स बिल्कुल वैसे ही जैसे नई गाड़ी में है।
मेरी के भी सेम है, मैंने चेक कराए थे, मेरी 20,000 चल गई।
मैंने भी अभी चेक कराए थे तो ना कोई डिस्प्ले पे लाइंस है, बिल्कुल एकदम परफेक्ट है और 10-15 हजार किलोमीटर चल जाएंगे आराम से। तो और ब्रेक्स बहुत स्ट्रॉन्ग है गाड़ी के, मतलब मैंने इनोवा क्रिस्टा चलाई है, उसमें सबसे वीक पॉइंट मुझे ब्रेक्स ही लगते हैं, मेरे फ्रेंड के पास है।
हाँ, इसके तो चारों डिस्क है, वो बहुत बढ़िया।
इसके तो भाई इतना वेट है जबकि गाड़ी में 2000 किलो प्लस है खाली गाड़ी, तो बहुत मतलब एकदम गाड़ी रुकती है एकदम, और बिल्कुल टायर स्किड नहीं करते ये, ऑल टेरेन तो बिल्कुल ही नहीं करते स्किड।
हाँ, ये तो बिल्कुल ग्रिप बना लेते हैं इनकी तो कोई
ये तो बिल्कुल बहुत अच्छे परफॉर्मेंस है इन टायर्स की। मैं अभी तक तो मतलब अच्छी सेटिस्फाइड हूँ टायर से। बाकी देखते हैं कि चलेंगे कितना, ये देखना है, क्योंकि मेरी लंबी भी चलती है, क्योंकि मेरी गाड़ी, और जनरली जब आपकी फुल डे चलती है ना गाड़ी तो ज्यादा वियर एंड टीयर होता है हीट की वजह से, और मेरी गाड़ी एक दिन में 15-15 घंटे, अब मैं गंगोत्री से आया हूँ तो मेरी ये 16.5-17 घंटे चली है गाड़ी एक दिन में, सुबह चली है तो वो रात को पहुंचे हम लोग।
हाँ, जैसे आपकी टेरेंस पे जाना है। हाँ हाँ, हीट हो जाते हैं एक साइड में, सीधा आप गंगोत्री गए थे।
हाँ, तो हमारा ये इसलिए रनिंग ज्यादा, तो देखते हैं कि इनकी लाइफ कितनी रहेगी। अभी तक तो टायर्स बहुत अच्छे रहे हैं।
बाकी भाई भैया से सारा एक्सपीरियंस लिया, और भैया के यूट्यूब चैनल भैया एक बार बता दो।
हाँ, मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है भाई MG explorer, मेरे नाम के इनिशियल्स हैं MG explorer.
हाँ।
और मैं फैमिली के साथ ट्रैवल करता हूँ और सोलो बोल सकते हो आप, क्योंकि हमारी एक ही गाड़ी होती है, क्योंकि हम मॉर्निंग में जल्दी निकलने वाले लोग हैं, हम 4 बजे उठ के निकल जाते हैं, कोई ग्रुप नहीं रहता, हम सारी।
हाँ, कोई ग्रुप नहीं रहता सर।
ऑल्दो मैं आपको सजेस्ट करूंगा यार, अगर खराब टेरेन्स पे ऐसी जगह जा रहे हो तो ग्रुप में जाओ तो ज्यादा बेटर है, 2 गाड़ियां एटलीस्ट होनी चाहिए बैकअप के लिए।
हाँ, कोई हेल्प करने के लिए हो।
हम तो भोलेनाथ के बैकअप से चलते हैं, अकेले तो हम लोग ट्रेवल करते हैं खूब।
हाँ। <laughs>
ऑल्दो मैं IT में वर्क करता हूँ, मेरा फुल टाइम नहीं है यूट्यूब, बस इंटरेस्ट की वजह से कि मैं ट्रेवल बहुत करता हूँ तो इसलिए आपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं वीडियोस में। बाकी तो
बाकी ट्रैवलिंग के भैया ने सारे, मतलब ट्रैवलिंग के ही है सारे आपकी वीडियो, डेली व्लॉग्स नहीं है उसमें, खाली ट्रैवलिंग के मिलेंगे।
हाँ मेरी नहीं, हाँ ट्रैवलिंग है और गाड़ी से रिलेटेड है, वो भी जैसे सर्विस वगैरह के इश्यूज हो गए वो सब है, मतलब डेली व्लॉगिंग नहीं है, टाइम ही नहीं है यार डेली व्लॉगिंग का।
हाँ हाँ, बाकी
तो ट्रैवल व्लॉग्स के लिए भी बहुत मेहनत लगती है एडिटिंग वगैरह में।
हाँ, तो भैया के चैनल को एक बार सब एक्सप्लोर करो, और भैया MG explore के नाम से।
तो बाकी आप हाँ।
तो बाकी भैया आज की वीडियो में खाली इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो भी इसे लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना, और भैया के चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching, bye.